Hey everyone, welcome to unstoppable IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रही होगी। आज की वीडियो में मेनली तीन अपडेट है। पहला अपडेट है रिजल्ट के रिगार्डिंग कि रिजल्ट कब तक आ रही है। दूसरा अपडेट है कि आंसर की के रिगार्डिंग, और तीसरा इसमें अपडेट ये होने वाला है कि क्वेश्चन पेपर चैलेंज करने का डेट कब तक आने वाला है। ठीक है, इन तमाम वीडियो को, इन तमाम टॉपिक को हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, ठीक है, ताकि आपको हर एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और उसके बाद आपको किसी तरह कोई समस्या उत्पन्न ना हो। अगर हो भी जाए कोई किसी तरह कोई भी प्रॉब्लम, कोई क्वेश्चन आपके माइंड में आ जाए तो कमेंट बॉक्स फ्री है और आप वहाँ पे क्वेश्चन पुट कर सकते हैं और उसका सोल्यूशन भी पा सकते हैं। तो पहले हम बात करते हैं आंसर की के regarding and official answer key के रिगार्डिंग, ठीक है, और उसके बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन पेपर चैलेंज के रिगार्डिंग एंड then हम बात करेंगे आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। लेकिन शुरू करने से पहले आप लोगों को ये एक बात मैं बता दूं कि अगर आप उड़ीसा में हैं और, और आंध्र प्रदेश में है तो वहाँ पे वहाँ का जो एग्ज़ाम है ugcnet कंडक्ट करवाने वाली थी वो एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया है ड्यू टू आपका वहाँ पे तूफान आया हुआ है जिसकी वजह से। तो वहाँ पे जो भी लोग हैं, जो भी लोग देख रहे हैं, ठीक है, आप लोग सुरक्षित रहिएगा और प्लीज़ अगर आप वहाँ से नहीं हैं तो उनके लिए, उन उस जगह के लोगों के लिए प्लीज़ एक बार प्रे ज़रूर कीजिएगा कि वो लोग सुरक्षित रहें, ठीक है। अब आइए फाइनली शुरू करते हैं अपने वीडियो को और बात करते हैं एक एक करके। एवरीवन, ऑफिशियल आंसर की के बारे में बात करें तो देखिए अभी आपका एक एग्जाम बचा हुआ है। एक एग्जाम की बात करें तो 15 से लेकर के 23 दिसंबर के बीच में जो एग्जाम होने वाला है सेवन सब्जेक्ट का, अभी तक उसका एडमिट कार्ड नहीं आया है और एडमिट कार्ड भी नहीं आया और साथ ही उसका एग्जाम डेट शीट भी नहीं आया है, जो कि एक से दो दिनों में आ जाएगा, ठीक है, वो भी निश्चित है एक दो दिनों में आ जाने वाला है, मैक्सिमम 10 से पहले ही आने का आ जाएगा, 7 8 9 10 के बीच में आ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि मैं इन सब्जेक्ट के बारे में क्यों बोल रहा हूँ, सात सब्जेक्ट के बारे में। देखिए 20 से लेकर के 20 नवंबर से लेकर के 5 दिसंबर के बीच में जो भी एग्जाम होने थे वो हो गए हैं और सक्सेसफुली हो गए हैं, ठीक है। और कहीं कहीं जहाँ पे नेचुरल डिजास्टर आया है जिसकी वजह से एग्जाम नहीं हो पाया है, या इंटरनेट का प्रॉब्लम रहा हो या सर्वर का प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से एग्जाम नहीं हो पाया है, तो वो सारी एग्जाम भी अब कंडक्ट हो जाएंगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आपका ये ऑफिशियल आंसर की कब आने वाला है और क्वेश्चन पेपर कब चैलेंज कर सकते हैं, साथ ही रिजल्ट कब आप देख सकते हैं और क्या एग्जाम रिजल्ट आपका पूरा फुल आने वाला है। तो इस बार पूरा फुल आपका सोर्स के साथ और पूरा फुल ऑथेंटिक अपडेट के साथ मैं इसमें आया हूं इस वीडियो में। तो मैं आप सभी को बता दूं कि ऑफिशियल आंसर की 23 दिसंबर का जो लास्ट एग्जाम होगा उस पेपर को होने के बाद, ठीक है, पहले अभी ऑफिशियल ये आपका एग्जाम शीट आ जाए जो सात सब्जेक्ट है उसका, देन आपको कह दें कि 23 दिसंबर से लेकर के 25 दिसंबर के बीच में आपका ऑफिशियल आंसर की आ जाएगा, सभी सब्जेक्ट का, सभी सब्जेक्ट का आपका ऑफिशियल आंसर की आ जाएगा 23 से लेकर के 25 दिसंबर, मैक्सिमम आपका 27 दिसंबर तक आपका अपडेट आ जाएगा, ठीक है, ऑफिशियल आंसर की का। 27 से लेकर के आपका एक जनवरी 2022 या तेईस दो जनवरी दो हज़ार दो जनवरी 2022 तक, ठीक है, आपका क्वेश्चन चैलेंज करने का ऑप्शन दे दिया जाएगा कि जो जो क्वेश्चन पे आपको डाउट है उस क्वेश्चन को आप चैलेंज कर सकते हैं, ताकि आप, और उसका चैलेंज करने का क्या क्या प्रोसेस होता है उसके ऊपर आपका सेपरेटली वीडियो आ जाएगा, तो उसके लिए ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लर्नर्स होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि भैया हम क्वेश्चन सही बना रहे हैं लेकिन इसका आंसर मैच नहीं कर रहा है, या बहुत लोगों को लगता है कि इसका क्वेश्चन ही गलत है। तो ये इन इस तरीके की जो समस्याएं आती हैं, ठीक है, तो उन तमाम समस्याओं को आप दूर कर सकते हैं। आप सत्ताईस दिसंबर से लेकर के आपके 2 जनवरी के बीच में ऑफिशियल आंसर की चैलेंज करने का भी ऑप्शन आपका आ जाएगा। साथ ही आप क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं, जिस क्वेश्चन पे आपको डाउट है कि ये क्वेश्चन गलत आया था उस क्वेश्चन को भी आप चैलेंज कर सकते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया आपका शुरू हो जाने वाला है तेईस दिसंबर से लेकर के अट्ठाईस दिसंबर के बीच में। तेईस दिसंबर से लेकर के अट्ठाईस दिसंबर के बीच, यूँ कहे तो तेईस दिसंबर को तो हो सकता है पेपर भी हो, लेकिन अब चौबीस दिसंबर से लेकर के अट्ठाईस दिसंबर के बीच में ऑफिशियल आंसर की और फिर आपका क्वेश्चन पेपर चैलेंज करने का ये दोनों ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि अब ugcnet पता है क्या कर रही है कि जिस समय आप लोग सोने की तैयारी कर रहे होते हैं या आप डिनर कर रहे होते हैं या आपको लगता है कि अब अपडेट नहीं आने वाला है इस समय, एक्चुअली में उसी समय वो अपडेट देते हैं। दिन में वो अपडेट नहीं देते हैं, दिन भर वो अपना काम करते रहते हैं उस पर और सोचते हैं कि जब सब लोग सो जाएगा, माहौल थोड़ा ठंडा हो जाएगा, फिर हम अपडेट देंगे। जैसे कि कल की मैं बात बताऊं तो तीन अपडेट आए हैं बैक टू बैक, ठीक है, जिसमें दो अपडेट तो मैंने कवर कर ली कर दिया था, बता दिया था आप लोगों को, लेकिन एक अपडेट छूट गया जो C S I R NET का था, तो उसका भी नोटिफिकेशन आ गया है, कैसे फॉर्म फिल करना है उसके ऊपर ही वीडियो पड़ी हुई है। और ये मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जून का नोटिफिकेशन उनका अभी आया है, जून 2021 का नोटिफिकेशन सी एस I R का अभी आया है। अब एग्जाम कंडक्ट होगा, उसका रिजल्ट आएगा, तो ये बहुत सारा प्रोसेस है। फिर अब एक और अपडेट आप लोगों को मिलने वाला है दो से चार दिनों में, हो सकता है विदिन दस से पहले, दस दिसंबर से पहले आपको एक अपडेट मिले कि नोटिफिकेशन, दिसंबर नोटिफिकेशन के बारे में भी आपको अपडेट मिल सकता है। ugcnet दिसंबर 2021 के नोटिफिकेशन के बारे में भी आपको अपडेट मिल, मिल सकता है, उसके ऊपर मैं वर्क कर रहा हूँ। अब फाइनली बात करते हैं रिजल्ट के ऊपर। लेकिन रिजल्ट के ऊपर मैं बात करूं उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि लेटेस्ट वीडियोस आपको इस पे मिल जाएगा। साथ ही आप अपना कोई भी क्यूरीज यहाँ से आप सॉल्व आउट कर सकते हैं और किसी अदर एग्जामिनेशन से रिलेटेड भी जानकारी यहाँ से आप पा सकते हैं। देन किसी भी टॉप के टॉपिक के ऊपर अगर आपको समस्या हो रहा हो तो भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं रिजल्ट के रिगार्डिंग। तो एवरीवन, रिजल्ट के रिगार्डिंग अब एक न्यू अपडेट निकल के आ रहा है कि सारा एग्जाम कंडक्ट होने के बाद ही, ठीक है, जैसे कि पहले जो अपडेट मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में दिया था उसमें अपडेट ये मिला था कि रिजल्ट दो फेज में आने की संभावना है, लेकिन इस बार सोर्स ने क्लियर कर दिया है कि रिजल्ट एक बार ही आएगा, ठीक है। जब तक आपका 23 तक एग्जाम सक्सेसफुली कंडक्ट ना हो जाए तब तक रिजल्ट तो आपका नहीं आ रहा, ठीक है। यानी कि जिनका 20 नवंबर से लेकर के 5 दिसंबर तक एग्जाम हो गया है, अब उनको इंतज़ार करना पड़ेगा कि रिजल्ट का इंतज़ार करना पड़ेगा, या वो नोटिफिकेशन का इंतज़ार कर सकते हैं, या वो फिर से मूव ऑन कर सकते हैं अपने प्रिपरेशन की तरफ, ठीक है। और जिनका एग्जामिनेशन अभी आपका होने वाला है 15 से लेकर के 23 दिसंबर के बीच में, ये एग्जाम जैसे ही सक्सेसफुली कंडक्ट हो जाएगा उसके बाद उसके बाद ऑफिशियल आंसर की आएगा, और ऑफिशियल आंसर की आने के बाद देन उसको चैलेंज करने के बाद आपका विद इन ए 2 डेज के अंदर में रिजल्ट अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यूँ कहा जाए कि रिजल्ट का डेट क्या है, तो अभी भी अप्रॉक्सीमेटली 1 मंथ आपको लेके चलना पड़ेगा। इसके बीच में कोई भी अपडेट आता है तो आपको तो मिल जाना है, ठीक है। सबसे फास्ट सबसे तेज आपको unstoppable IAS Academy प्रोवाइड करवा देगी। लेकिन अभी अगर हम बात करें तो अभी आपको वेट 1 मंथ के आसपास करना पड़ सकता है, बिकॉज आपका जो आंसर की और ऑफिशियल आंसर की चैलेंज करना और ऑफिशियल आंसर की आना, इन तमाम चीज़ों में आपको एक तारीख तक वेट करना पड़ सकता है। और रिजल्ट में 1-2 दिन अगर प्रोसेस लगता है तो 5 तक, लेकिन आप मान के चलिए कि 6 जनवरी 7 जनवरी से के आसपास आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो अभी बहुत ज़्यादा टाइम है, लेकिन इस टाइम को आपको बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है। और किस तरीके से यूटिलाइज करना है, इसके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाइए, पढ़ना शुरू कीजिए, फिर आप अपने सब्जेक्ट की अच्छे से रिवीजन कीजिए, ये तमाम चीज़ें। इसके बाद एक छोटा सा अपडेट और है, एक्चुअली मैं ये अवेयरनेस के तौर पे मैं हर एक वीडियो में इंक्लूड करता हूँ, और प्लीज़ अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वाले पार्ट को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। कम से कम वीडियो इसके लिए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा कि अगर आपने कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन नहीं लिया है तो ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। 100 करोड़ टीकाकरण हो चुका है अपने भारत में, पूरा विश्व कोविड से जूझ रहा है, और इसी बीच में एक नया वायरस फिर से आ गया है, कोविड का एक न्यू वेरिएंट आ गया है जो काफ़ी खतरनाक है। कोरोना का सेकेंड फेज से भी ज़्यादा खतरनाक है ये, ठीक है। फर्स्ट फेज सेकेंड फेज से भी ज़्यादा खतरनाक है ये, ये वाला वेरिएंट। तो इससे बच के रहने का बस एक सीधा सा उपाय है कि आप जो प्रिकॉशंस पहले ले रहे थे वो तो आपको लेना ही पड़ेगा, ठीक है। मास्क लगाना, सैनिटाइजर रखना, ठीक है, और उसका यूज़ करना। देन आपने अगर वैक्सीन नहीं लिया है तो वैक्सीन जरूर ले लीजिए। अगर आपके फैमिली मेम्बर में कोई भी ऐसे पर्सन हैं जिन्होंने वैक्सीन नहीं लिया तो प्लीज़ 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 उन्हें ले जा करके वैक्सीन दिलवा दीजिए, बहुत ही ज़रूरी है। और ये नियरेस्ट आपका वैक्सीनेशन सेंटर आपके आसपास में अवेलेबल होगा, वहाँ पे मिल जाएगा। और कुछ खास डॉक्यूमेंटेशन की इसमें आवश्यकता है नहीं, अगर आपने वैक्सीन लिया होगा तो आपको पता है, तो प्लीज़ वैक्सीन ले लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपके परिवार के लिए और देश के लिए। तो मेरा अनुरोध है आप सभी से कि ये ज़रूर कीजिए, इतना आप लोग ज़रूर कीजिए, और साथ ही इस देश के नागरिक होने के नाते भी इस काम को कीजिए। Thank you तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इन तमाम चीज़ों के लिए मैं बस वैक्सीनेशन, खास करके वैक्सीनेशन के लिए आप सभी को thank you कहना, कहना चाहता हूँ कि आप लोग जरूर ले लीजिए, ठीक है। एंड then इस वीडियो में बस इतना ही एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और कोविड से बच के रहिए। और उसके अलावा कोई भी आपका क्वेश्चन हो और बच गया हो और ये कोई भी डाउट आपके मन में अभी भी उठ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी ज़रूर बताइएगा, इसमें और क्या-क्या इंप्रूवमेंट आपको चाहिए इसके बारे में भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Then video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, रेट कीजिएगा, रिव्यू कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you so much everyone, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, अपने घरों में रहिए। Thank you so much everyone, जय हिंद।